जय हिंद। साल 2021 में आप सभी के लिए एक बहुत ही बेहतर अपॉर्चुनिटी निकल के आई है। अगर आप HARYANA police में Commando के तौर पर भर्ती होने का सपना देख रहे हैं तो इस साल आपका सपना सच हो सकता है। HAryana police में Commando की जो वैकेंसी है वो आ चुकी है, इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। अब इस भर्ती को लेकर बहुत सारे कैंडिडेट के डाउट बन रहे हैं, जैसे कि एज वगैरह, हाइट वगैरह, चेस्ट वगैरह को लेकर कि एज में किसको कितनी छूट मिलने वाली है, हाइट और चेस्ट में किसको क्या छूट मिलेगी, इसकी जो फीस वगैरह डिटेल है कैटेगरी वाइज वो क्या रहने वाली है, इसमें Pmt Pst यानी कि physical measurement test, physical screening test, knowledge test वगैरह ये किस पैटर्न पर क्या होने वाला है, और भी बहुत सारे डाउट हैं जो आपको इस भर्ती में सुनने को मिल रहे होंगे। तो आज इस वीडियो में हम आपके इन सभी डाउट को जो क्लियर करने वाले हैं। चलिए आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के साथ आपके सभी डाउट जो है डिस्कस करते हैं। तो ये जो है ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि एचएससी की तरफ से पब्लिश किया गया है। इसके जो कंप्लीट सिलेक्शन प्रोसेस है उसके लिए हमने अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक जो है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप वो वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पर हम आपको कुछ मेजर पॉइंट ही डिस्कस करने वाले हैं। जब आप इस नोटिफिकेशन के पेज नंबर चार पे जाते हो तो पेज नंबर चार पे आपको सबसे पहले वैकेंसी की डिटेल दी गई है। टोटल जो आपकी पाँच सौ बीस वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली हैं, जिसमें से कैटेगरी वाइज आप वैकेंसी देख सकते हैं। उसके बाद बात करें इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन की, तो इसके लिए आपको प्लस टू पास होना अनिवार्य है। उसके बाद आपको टेंथ क्लास में, मैट्रिक क्लास में हिंदी या फिर संस्कृत में कोई भी एक सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए और आप फिजिकल मेजरमेंट और स्क्रीनिंग टेस्ट में जो है इसमें जो भी इसका सिलेक्शन क्राइटेरिया दिया हुआ है उसमें आप एलिजिबल होने चाहिए। सबसे पहली बात हो गई ये। दूसरा जो पॉइंट यहाँ पे दिया गया है इसमें यह कहा गया है कि जो एक्स सर्विसमैन हैं और जो फ्रीडम फाइटर कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनको भी फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट और स्क्रीनिंग टेस्ट में जो पास होना पड़ेगा, जैसे कि general, S C, B C, B C category candidate को पास होना पड़ेगा। अब हम बात करेंगे एज के बारे में। तो यहाँ पर जो पॉइंट दिया गया है प्लीज आप लोग ध्यान से पढ़िएगा। यहाँ पे लिखा है कि अट्ठारह से इक्कीस ईयर फॉर ऑल कैटेगरीज, यानी कि चाहे आप जनरल कैटेगरी से हो, चाहे आप एससी कैटेगरी से हो, चाहे आप एसटी कैटेगरी से हो, चाहे आप ओबीसी कैटेगरी से हो और चाहे आप ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से हो, आप किसी भी कैटेगरी से हो, आप कम से कम अट्ठारह साल और ज़्यादा से ज़्यादा इक्कीस साल के होने चाहिए। अब ये एज आपकी किस डेट को कैलकुलेट की जाएगी, तो ये की जाएगी on the first day of the month in which the application are invited for a recruitment of constable. कहने का मतलब ये है कि जिस महीने में आपकी भर्ती आई है उस महीने के पहले दिन, यानी कि आपकी जो भर्ती आई है वो आई है जून में, तो जून दो हज़ार इक्कीस के पहली तारीख को यहाँ पे लिखा हुआ है कि एक छः दो हज़ार इक्कीस, यानी कि एक जून दो हज़ार इक्कीस को आप कम से कम अट्ठारह साल और ज़्यादा से ज़्यादा इक्कीस साल के होने चाहिए और चाहे आप किसी भी कैटेगरी से हो आपकी एज यही कैलकुलेट की जाएगी। एज वगैरह में आपको कहीं भी जो कोई छूट नहीं दी जाएगी। पहला पॉइंट हो गया आपका ये।
उसके बाद यहाँ पर आपकी पे स्केल की जानकारी दी गई है। आपकी जो पे स्केल रहने वाली है वो इक्कीस हज़ार सात सौ स्टार्टिंग से उनहत्तर हज़ार सौ तक जो आपकी पे स्केल रहने वाली है। वहीं अगर बात करें हमें इसकी जो MERIT लिस्ट तैयार होगी वो किस बेस पर तैयार होगी, तो आपकी फिजिकल मेजरमेंट प्लस आपका फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट प्लस आपका NOLEDGE TEST, इन तीनों के ऊपर ही आपकी जो MERIT लिस्ट है वो तैयार की जाएगी। अगर बात करें इसमें जो आपके लिए एक अलग से खुशखबरी है वो क्या है कि जो आपकी वेटिंग लिस्ट है वो भी इस भर्ती की जारी की जाएगी अगर वैकेंसी अनफिल रह जाती है तो, यानी कि अगर वो वैकेंसी खाली रह जाती है तो उसके लिए आपकी जो वेटिंग लिस्ट है वो भी जारी की जाएगी। वहीं अगर हम इसकी फीस डिटेल की बात करें तो यहाँ पर जो जनरल कैटेगरी की मेल कैंडिडेट हैं उनकी यहाँ पर आपकी सौ रुपये, जो एस सी, बी सी और ई डब्ल्यू कैटेगरी कैंडिडेट हैं केवल और केवल हरियाणा स्टेट के लिए, वहाँ पर आपकी फीस जो वो पच्चीस रुपये रहने वाली है। जो हरियाणा के एक्स सर्विसमैन हैं उनकी यहाँ पर कोई भी फीस नहीं रहने वाली। अब हम बात करेंगे इसकी हाइट वगैरह के बारे में, फिजिकल मेजरमेंट के बारे में। तो देखिएगा यहाँ पर जो आपकी हाइट है, अगर आपकी एक सौ पिचहत्तर सेंटीमीटर है तो आपको पाँच नंबर मिलेंगे। अगर आपकी अबो एक सौ अठहत्तर सेंटीमीटर है तो आपको छः नंबर दिए जाएँगे। अगर आपकी हाइट अबो एक सौ इक्यासी सेंटीमीटर, एक सौ इक्यासी सेंटीमीटर से अगर आपकी हाइट ज़्यादा है तो वहाँ पर आपको आठ नंबर दिए जाएँगे। और अगर आपकी हाइट एक सौ चौरासी सेंटीमीटर या फिर उससे अधिक है तो आपको जो है टोटल दस नंबर दिए जाएँगे, यानी कि हाइट के टोटल दस नंबर आपके यहाँ पर रहने वाले हैं। अब देखिएगा इसमें क्या लिखा हुआ कि candidate less than 175 centimetre would not be qualified, यानी कि किसी भी कैंडिडेट की अगर हाइट 175 सेंटीमीटर से नीचे है तो वह क्वालिफाइड नहीं माना जाएगा। अगर बात करें चेस्ट की तो आपकी तिरासी सेंटीमीटर कम से कम मिनिमम होने चाहिए और आपको चार सेंटीमीटर एक्सपेंशन यहाँ पर फुलाव चाहिए, यानी कि चेस्ट का आपको कोई भी नंबर नहीं दिया जाएगा, केवल हाइट के जो आपको पाँच से लेकर दस नंबर दिए जाएँगे। अब देखिएगा यहाँ पर candidate having chest measurement less than तिरासी centimetre 83 centimetre would not be qualified, यानी कि अगर आपकी जो चेस्ट है वो तिरासी सेंटीमीटर से कम है तो भी आप क्वालिफाई नहीं किए जाओगे। अब इस आपको एज वगैरह में कोई छूट नहीं थी, लेकिन हाइट में छूट दी गई है। किस कैटेगरी को देखिए, relaxation of two centimetres in height and chest will be given only to S C, S T and B C category candidate. No such relaxation is available for to E W category candidate. कहने का मतलब यह है कि आपकी दो सेंटीमीटर छूट दी जाएगी किसमें, हाइट और चेस्ट में। यहाँ पे देखिएगा हाइट और चेस्ट में अब किस कैटेगरी कैंडिडेट को दी जाएगी, ये S C, S T, B C category के जो है दी जाएगी। क्लियर है? तो यहाँ पर आपको हाइट और चेस्ट में छूट मिलने वाली है। आपका ये पॉइंट अब क्लियर हो गया होगा।
उसके बाद जो आपके लिए मेन पॉइंट है वो आपका PST यानी कि फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट। यहाँ पर आपका टोटल 30 नंबर का जो फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट है वो रहने वाला है। इसमें आपके क्या क्या टेस्ट होंगे देखिए, सबसे पहले होगा आपका हाई जंप। हाई जंप आपको एक सौ सैंतीस सेंटीमीटर से ऊंचा लगाना है। इसके लिए आपको 3 चांस दिए जाएंगे। इसके टोटल जो है 10 नंबर रहने वाले हैं। चिन अप्स जो है वो आपके कम से कम 8 face above the horizontal bar in each count, यानी कि जो आपकी हॉरिजॉन्टल बार होती है उससे ऊपर आपका फेस जाएगा, वही आपकी काउंट की जाएगी। ठीक है, जो चिन अप्स लगाते हैं ये उसका जो प्रोसेस दिया गया है। इसके भी टोटल 10 नंबर रहने वाले हैं। अगर बात करें रेस की तो 2 किलोमीटर आपकी रेस है यहाँ पर रहने वाली है, वो आपकी कितनी होगी, 7 मिनट और 30 सेकंड में जो आपको ये पार करनी होगी। ये भी आपकी टोटल 10 नंबर के रहने वाली है। तो ये टोटल 30 नंबर का आपका फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट रहने वाला है। अब नंबर 3 पे जो आपके लिए मेन चीज है वो आपका NOLEDGE TEST। इसमें आपको क्या है देखिए, all these candidate who qualify in the physical screening test will be eligible to appear for the knowledge test. कहने का मतलब यह है कि जो आपके PMT और PST में क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उन्हीं को NOLEDGE TEST के लिए बुलाया जाएगा। अब ये जो आपका टेस्ट रहने वाला है ये 60 नंबर का आपका टेस्ट रहने वाला है। यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आपके रहेंगे, टोटल 100 क्वेश्चन आपके यहाँ पर रहने वाले हैं, जिसमें से एक क्वेश्चन आपका 0.60 नंबर का रहने वाला है। टोटल 90 मिनट आपको इसके लिए पेपर के लिए दिए जाएंगे। यहाँ पर आपकी जो है कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं रहने वाली है। पेपर आपका जो मीडियम होगा एग्जामिनेशन वो बाइलिंगुअल होगा, यानी कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में रहने वाला है। ये कुछ डिटेल हैं NOLEDGE TEST के बारे में। हो गई बात। अब ध्यान रखिएगा इसमें क्या लिखा है कि there shall be no additional extra marks given to any candidate except PMT, PST, knowledge test as mentioned above. कहने का मतलब यह है कि आपके जो PMT में नंबर होंगे, आपके जो PST में नंबर होंगे और प्लस है आपके जो NOLEDGE TEST में नंबर होंगे, इन तीनों के आधार पर ही जो है आपकी MERIT लिस्ट तैयार की जाएगी। इसके अलावा कोई भी एक्स्ट्रा मार्क्स आपको नहीं दिए जाएंगे। ओके, और यहाँ पर जब आप PMT PST में जाओगे तो आपको अपने रिस्क पर, आपकी अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पर आपको जाना होगा। ये कुछ है यहाँ पर डिटेल थी आपकी एज वगैरह में, आपकी हाइट वगैरह, आपकी चेस्ट वगैरह, आपकी फीस वगैरह के बारे में, आपकी MERIT लिस्ट के बारे में, जो हमने अभी आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखा के जो है दिखाए हैं। तो उम्मीद करता हूं कि यहाँ पर आपके सभी डाउट जो क्लियर हो गए होंगे। फिर भी आपको कोई डाउट बचता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, उसका जो आपको दिया जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और अपने चैनल SUCCESS_EK JID को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। जुड़े रहिएगा। Thanks for watching and keep supporting. जय हिंद।